हेलो, नमस्कार, जय हिंद। इलाहाबाद हाई कोर्ट के लखनऊ बेंच ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के मेरिट लिस्ट को कैंसिल कर दिया है और फिर से तीन महीने के अंदर मेरिट लिस्ट बनाने का आदेश दे दिया है। लेकिन ये मैटर क्या है, मामला क्या है, इसमें रिजर्वेशन की क्या क्राइटेरिया है और रिजर्वेशन किस प्रकार से मिलता है और किस प्रकार से दिया गया था इत्यादि चीज़ के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय समय से मिल पाए। देखिए, Allahabad high court orders fresh list of 69000 assistant teachers. उनहत्तर हज़ार असिस्टेंट टीचर के बारे में ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के लखनऊ बेंच के दो जजों की बेंच ने फैसला दिया है।
2019 इसके संबंध में
इलाहाबाद हाई कोर्ट के लखनऊ बेंच ने इस बात के लिए फैसला दिया है कि जो भी 2019 में उनहत्तर हज़ार शिक्षक असिस्टेंट टीचर्स के लिए जो रिजल्ट निकाला गया था, जो मेरिट डिसाइड किया गया था, उसके पुनः से मेरिट निकाला जाए और तीन महीने के अंदर दोबारा से मेरिट को लागू किया जाए।
उसको फ्रेश किया उसको रिफ्रेश
तो इसमें बहुत सारे लोगों की नौकरी जाने वाली है, बहुत सारे लोगों की नौकरी आने वाली है। तो इसके बारे में हम देखते हैं।
सिंगल
सिंगल जजों की बेंच ने 13 मार्च 2023 को इसका फैसला दिया था, जो और इसमें बताया गया था कि जो वर्टिकल रिजर्वेशन है, वर्टिकल रिजर्वेशन अनरिजर्व्ड में भी जाएगा। अभी बता रहे हैं वर्टिकल रिजर्वेशन क्या होता है, हॉरिजॉन्टल क्या होता है। इसी बात को चैलेंज किया गया था और दो जजों की बेंच के सामने रख दिया गया था इस बात को, जिसमें जस्टिस ए आर मसूदी और जस्टिस बृजलाल सिंह थे। इन दो जजों की बेंच ने भी सिंगल जज बेंच की फैसला को कायम रखा वैसे ही और कहा कि हाँ ये फैसला सही है और वर्टिकल रिजर्वेशन अनरिजर्व्ड में जाएगा। इसके बारे में अभी आपको बता रहे हैं कि वर्टिकल रिजर्वेशन कैसे किस प्रकार से अनरिजर्व में जाएगा। If a candidate from a reserved category scores equal to or higher than cut off of the general category, this should be placed in the general category. किसी भी रिजर्व्ड कैटेगरी से कोई कैंडिडेट है और इतना मार्क्स पा गया है कि जनरल में उसका सिलेक्शन हो सकता है, तो उसे जनरल में ही सिलेक्ट किया जाएगा और उसके स्थान पर रिजर्व कैटेगरी में कोई और का लाभ मिलेगा। और क्योंकि इसके बाद जब दोबारा से मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी तो बहुत सारे लोग नौकरी से बाहर होंगे, तो उन लोगों के लिए भी थोड़ा बहुत उन लोगों के लिए कुछ जो है कि कंपनसेशन की व्यवस्था की गई है। सरकार को आदेश दिया गया है कि उनके लिए कंपनसेशन की व्यवस्था की जाए, इस सेशन के एंड तक कंसेशन की उनके लिए व्यवस्था कर दी जाए। तो अट्ठारह हजार नौ सौ अट्ठासी यानी कि लगभग उन्नीस हजार कैंडिडेट्स ऐसे थे, उनहत्तर हजार में से लगभग उन्नीस हजार कैंडिडेट ऐसे थे जिन्हें रिजर्वेशन का लाभ नहीं दिया गया था, जो बहुत ज़्यादा मार्क्स सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट अथवा इससे भी मार्क्स लाए थे। ज़्यादा मार्क्स लाने के बाद भी उन्हें अनरिजर्व्ड में सेलेक्ट नहीं किया गया या जनरल में सेलेक्ट नहीं किया गया, उन्हें अपनी कैटेगरी में ही सिलेक्ट किया गया। इससे क्या हुआ, जो पीछे के कैटेगरी वाले बच्चे थे उनको जो है कि नुकसान हुआ है, तो जो कि रिजर्वेशन रूल्स को वायलेंस करता है, रिजर्वेशन रूल का उल्लंघन करता है। हम आपको बता दें कि एस सी एस टी के लिए बाईस दशमलव पाँच परसेंट का रिजर्वेशन दिया जाता है, ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट का और ईडब्ल्यूएस के लिए दस परसेंट का और चालीस दशमलव पाँच परसेंट अनरिजर्व्ड होता है।
चालीस
रिजर्वेशन क्या है और कैटेगराइजेशन क्या है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो रिजर्वेशन के बारे में पहले कैटेगराइजेशन के बारे में समझ लें, उसके बाद रिजर्वेशन के बारे में बताते हैं। कैटेगराइजेशन ये है, कैटेगराइजेशन ये है कि कैटेगराइज अलग अलग भागों में कैटेगराइज कर दे। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए टोटल स्टूडेंट अगर एक हज़ार हैं तो एक हज़ार में से एस टी एस टी को दो सौ सीटें दे दिया जाए, अगर ओबीसी को 300 सीटें दे दिया जाए और यूआर को 500 सीटें दिया जाए और कहा जाए कि चाहे जितने भी अभ्यर्थी हों, चाहे जितने भी मार्क्स लाएं, 200 सीटें में ही आएंगे, 200 सीटें में ही बैठेंगे एस सी एस टी के लोग। अगर एस सी एस टी का अभ्यर्थी है तो चाहे कितना ही मार्क्स ला ले, चाहे कितना ज़्यादा लाए, चाहे कितना कम लाए, वो केवल और केवल 200 में ही आएगा, यानी कि केवल एस सी एस टी की कैटेगरी में ही आएगा। चाहे जितना भी मार्क्स ला ले, अगर ओबीसी का कैंडिडेट है तो वो केवल 300 में ही आएगा और बाकी जो यूआर है जनरल के कटे जनरल के जो कैंडिडेट्स हैं वो केवल 500 में ही आएंगे, 500 में ही आएंगे। तो ये कैटेगराइजेशन हुआ, ये रिजर्वेशन नहीं हुआ, इसे कैटेगराइजेशन कहेंगे। इसे कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, रिजर्व नहीं किया गया। यहाँ पर रिजर्वेशन आरक्षण नहीं दिया गया है। रिजर्वेशन क्या है, अगर 1000 स्टूडेंट्स हैं, 1000 में से 200 एस सी एस टी को दिया गया है, रिजर्व किया गया है, 300 ओबीसी को रिजर्व किया गया है और अनारक्षित के लिए 500 अगर रखा गया है, तो अगर एस सी एस टी का कैंडिडेट ऐसा है जो 200 में तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन अगर मार्क्स बहुत ज़्यादा लेकर आ जाते हैं तो ये छलांग लगाकर कहाँ चले जाएंगे, यूआर में चले जाएंगे और यहाँ पर सीटें कुछ खाली हो जाएगी। जब ये यूआर में चले जाएंगे तो यहाँ कुछ सीटें खाली हो जाएंगी, तो पीछे से S C S C S T के जो लड़के होंगे इसमें आ जाएंगे। उसी प्रकार से ओबीसी में ओबीसी में 300 सीटें आरक्षित है, तो जो भी ओबीसी के कैंडिडेट होंगे वो 300 सीटों में आएंगे। लेकिन अगर ऐसे कैंडिडेट होंगे जो इतना ज़्यादा मार्क्स ला लेंगे कि यूआर में जा सकते हैं, तो छलांग लगाकर यूआर में चले जाएंगे। और जब छलांग लगाकर यूआर में चले जाएंगे तो उनकी जगह यहाँ सीटें खाली हो जाएंगी, तो पीछे से जो ओबीसी के लड़के हो जाएंगे आएंगे यहाँ पर आ जाएंगे। तो ये जो होता है रिजर्वेशन होता है। तो ये कैटेगराइजेशन है और ये रिजर्वेशन है। कैटेगराइजेशन और रिजर्वेशन में फर्क है। सरकार कैटेगराइजेशन करके ही उसी को रिजर्वेशन कह देती है, जो कि बिल्कुल अवैध है, गलत है। मेनली रिजर्वेशन दो प्रकार का होता है, एक वर्टिकल रिजर्वेशन होता है, एक हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन होता है। वर्टिकल रिजर्वेशन क्या होता है? वर्टिकल रिजर्वेशन मतलब ऐसे, वर्टिकल रिजर्वेशन ऐसे खड़े हो गए तो वर्टिकल रिजर्वेशन कहेंगे, और ऐसे लेटे रहेंगे तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन कहेंगे। हॉरिजॉन्टल शब्द होरिजोन से बचा बना है और होरिजोन का मतलब होता है क्षितिज। जहां बहुत दूर देखेंगे तो जहां धरती और आसमान मिलते हुए दिखाई देते उसी को होरिजन के क्षितिज कहा जाता है, तो उसी से हॉरिजॉन्टल शब्द बना है। वर्टिकल में क्या आता है, S C S T, OBC और जनरल, ये जो है कि ये कैटेगराइजेशन जो है वर्टिकल में आता है। इस कैटेगरी में रिजर्वेशन दिया जाता है तो वर्टिकल में आता है। जैसे अभी मैंने बताया कैटेगराइजेशन अलग चीज़ है, रिजर्वेशन अलग चीज़ है। यहाँ पर सिर्फ कैटेगराइजेशन किया गया है, यहाँ पर रिजर्वेशन किया गया है। इसी को, इस रिजर्वेशन को हम बोलेंगे जैसे ओबीसी से एस सी एस टी से यूआर में चले जाना या ओबीसी से यूआर में चले जाना, इस यही रिजर्वेशन है।
वर्टिकल रिजर्वेशन, यही है वर्टिकल रिजर्वेशन।
यानी कि
हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन क्या है? हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में जैसे पीएच फिजिकली हैंडीकैप्ड यानी कि दिव्यांग अभ्यर्थी को या महिला को, वुमेन्स को या ईएसएम के लिए अलग से जो है कि थोड़ा सा सीटें काट कर दी जा दे दी जाती है, उसी को कहा जाता है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। ये हर कैटेगरी में लागू होता है, सभी कैटेगरी में। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर रिजर्वेशन में एस सी के लिए 200 सीटें रिजर्व कर दी गई है और 50 परसेंट महिला के लिए दी, दी गई है, 50 परसेंट महिला का हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है, तो इसमें भी 50 परसेंट महिला के लिए हो जाएगा, इसमें भी 50 परसेंट महिला, इसमें 50 परसेंट महिला, यानी कि सब में 50 परसेंट महिला के लिए हो जाएगा। हाँ, उसी कैटेगरी की महिला को होगा, ऐसा नहीं है कि जो है कि जनरल की महिला होगी और एसटी में 50 परसेंट लेकर आएगी, नहीं, लेकिन एसटी की महिला होगी तो एसटी का लाभ भी लेगी और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का भी लाभ लेगी, दोनों चीज़ का लाभ लेगी। इसी प्रकार से ओबीसी की अगर महिला होगी तो हॉरिजॉन्टल का लाभ लेगी और ओबीसी कैटेगरी का भी लाभ लेगी। फॉर एग्जांपल के लिए अगर ओबीसी को 300 सीटें रिजर्व कर दी गई है तो 300 में से अगर 50 परसेंट महिला को दी जाती है तो डेढ़ परसेंट डेढ़ सौ सीटें वुमेन को दी जाएंगी, डेढ़ सौ महिला को दी जाएगी। यानी कि ओबीसी कैटेगरी की ही महिला है, वो ओबीसी कैटेगरी की महिलाओं को डेढ़ सौ सीटें रिजर्व कर दी जाएगी, बाकी डेढ़ सौ जो सीटें बची होंगी वो पुरुष के लिए हो जाएगी। और ये सभी अगर ज़्यादा मार्क्स पाते हैं तो यूआर में दौड़ के चले जाएंगे, यानी कि छलांग लगा कर यूआर में चले जाएंगे अगर ज़्यादा मार्क्स पाते हैं तो, और उनकी सीटें खाली होगी तो पीछे से लड़के को अथवा लड़की को डाल दिया जाएगा इसमें जिसकी भी सीटें होगी। तो उसी प्रकार से एस सी एस टी में भी तो सब में होगा, क्योंकि ये यूआर का मतलब अनरिजर्व होता है। यूआर का मतलब अनरिजर्व, अनरिजर्व का मतलब जो रिजर्व नहीं है, और रिजर्व नहीं है तो कोई भी उसमें जाएगा, इसका ये मतलब होता है। लेकिन जो लोग जो जिन्हें लोग आरक्षण नहीं मिलता है वो लोग सोचते हैं कि ये जनरल के लिए है। नहीं, जनरल के जनरल का मतलब जनरल के लिए ही है, लेकिन जनरल का मतलब ये नहीं कि जो अपर कास्ट के लोग हैं उन्हीं के लिए रिजर्व है, नहीं, ये रिजर्व नहीं है, ये अनरिजर्व है, इसीलिए इन्हें यूआर कहा जाता है, अनरिजर्व। इसीलिए ईडब्ल्यूएस का 10 परसेंट आरक्षण दिया गया है, ईडब्ल्यूएस का 10 परसेंट आरक्षण है, ये जनरल के लिए, जनरल के लिए स्पेशल ए डब्ल्यू ई डब्ल्यू एस है, जो इकोनॉमिक बेस पर पिछड़े हुए लोग हैं जनरल में, तो वो उनके लिए ईडब्ल्यूएस का 10 परसेंट सीटें हैं। तो ये जनरल के लिए ये रिजर्व जरूर है, लेकिन ये रिजर्व नहीं है, ये जो है कि किसी कास्ट के लिए रिजर्व नहीं है, ये सबके लिए अनरिजर्व है, अनारक्षित है, यानी कि ये इसे रिजर्व नहीं किया गया, इसलिए इसमें सब आएंगे। हाँ, ये सभी कैटेगरी अपनी अपनी कैटेगरी के लिए होगा, लेकिन ये जो है अनरिजर्व, ये अनरिजर्व है, अनारक्षित है, इसमें सभी लोग आएंगे, यानी कि इन सभी कैटेगरी से जो लोग भी ज़्यादा मार्क्स पाएंगे वो छलांग लगाकर यहाँ आएंगे और उनकी अपनी कैटेगरी में जगह खाली हो जाएगी, तो पीछे से लड़के उनकी कैटेगरी में आ जाएंगे। और इसी आधार पर असिस्टेंट टीचर में आरक्षण देने की बात की गई है और हाईकोर्ट ने इसी आधार पर आरक्षण देने का मेरिट फिर से तैयार करने का आदेश दिया है और तीन महीने के अंदर फिर से मेरिट लाने के आदेश दिया है।
इसी।
दोबारा मेरिट आएगा जिसमें कुछ लोग जो नौकरी कर रहे हैं नौकरी से बाहर हो जाएंगे और कुछ लोग जिन्हें नौकरी नहीं मिल पाया होगा गलत आरक्षण की वजह से उन्हें नौकरी मिल जाएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। dron gs research center के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।